छोटे छोटे मगर कमाल के नुस्खे। नंबर एक, खून को गाढ़ा होने से बचने के लिए रोज एक्सरसाइज करनी चाहिए। नंबर दो, हाथों से कपड़े धोने से दिल मजबूत होता है और हाथों की मांसपेशियां मजबूत बनती है, इसलिए कपड़े हमेशा हाथों से ही धोने चाहिए। नंबर तीन, जब सर में दर्द हो तो हल्के हल्के हाथों से गुनगुने तेल की मालिश करनी चाहिए और स्लो म्यूजिक सुनना चाहिए, इससे सर दर्द में आराम मिलता है। नंबर चार, किडनी स्टोन से बचाना है तो रोज तरबूज खाना चाहिए, यह बहुत ही ज्यादा फायदेमंद होता है। नंबर पाँच, हमेशा खाली पेट नहाना चाहिए, इसे बुढ़ापा जल्दी नहीं आता। नंबर छह, गाजर के जूस में शहद और नमक मिलाकर पीने से आंखों की कम हुई रोशनी भी वापस आ जाती है। नंबर सात, चुकंदर में आयरन की मात्रा बहुत ज्यादा होती है, इसलिए आपने खाने में रोज चुकंदर लेना चाहिए। नंबर आठ, नारियल और गुड़ के सेवन से त्वचा संबंधी कई समस्या खत्म हो जाती है। इसमें एंटी एजिंग पाया जाता है, जो कि त्वचा में झुर्रियां और एकने की समस्या से बचने में मदद करता है। नंबर नौ, अस्थमा की शिकायत होने पर करेला बेहद फायदेमंद होता है। यह आपके लिए बहुत ही अच्छा होता है, जिससे लंबे समय के लिए यह बीमारी दूर हो जाती है। दमा रोग में करेले की बगैर मसाले वाली सब्जी खाने से लाभ मिलता है। पेट में गैस बनने और अपच होने पर करेले के रस का सेवन करना चाहिए। नंबर दस, रात में आवश्यकता से अधिक कभी ना खाएं। रात के समय अपने आहार में दाल, हरी पत्तेदार सब्जियां, रोटी आदि का सेवन करें, क्योंकि यह आसानी से बच जाती है। नंबर ग्यारह, चाय बनाने के बाद जो चाय पत्ती बच जाती है उसे सुखाकर रख ले और जब काबुली चना बनाए तो उसकी एक पोटली बनाकर बर्तन में डाल दे। इसे काबुली चने का रंग बहुत ही अच्छा दिखता है। नंबर बारह, खाना खाने के तुरंत बाद पानी न पिए, ऐसा करने से व्यक्ति को मोटापे की समस्या हो सकती है। नंबर तेरह, अगर आपके सर में रोज दर्द रहता है तो पालक खाना छोड़ दे। चौदह, पूरे दिन में पाँच पाँच मिनट करके एक घंटे के लिए उकडू जरूर बैठे, इससे नसों के ब्लॉकेज ठीक रहते हैं, पेट संबंधित परेशानी भी दूर होती है और हड्डियां भी मजबूत होती है और माइग्रेन, मोटापा, कमर दर्द, गैस की समस्या इसे राहत मिलती है। इसलिए दिन में एक बार एक घंटा पाँच से पाँच मिनट के अंतराल में जरूर बैठे। उकडू बैठने के बहुत फायदे हैं। पंद्रह, जो औरतें सुबह जल्दी उठकर नहा लेती है उनकी स्किन ग्लो करती है और वह बीमारियों से भी दूर रहती है, इसलिए हमको सुबह जल्दी नहाना चाहिए। नंबर सोलह, पीरियड के समय महिलाओं को ठंडा पानी बिल्कुल भी नहीं पीना चाहिए, इससे दर्द बढ़ सकता है। नंबर सत्रह, कच्चा नारियल रोज खाने से दिमागी कमजोरी दूर होती है।
नंबर 18 लकवा होते ही रोगी के नाक में गाय का देसी घी डालने से लकवा 15 मिनट में ठीक हो जाता है। नंबर 19 रात को सोने से पहले अपने तलवों की मालिश अवश्य करें, यह शरीर के लिए बहुत ही फायदेमंद होती है। नंबर 20 नीम के बारे में कहा जाता है कि एक नीम और एक सौ हकीम बराबर है। नीम की दातुन करने से दांत व मसूड़े मजबूत होते हैं तथा दांत में कीड़ा नहीं लगता तथा मुंह से दुर्गंध नहीं आती है। नंबर 21 हथेली तलवों में जलन होने पर गाय का देसी घी से मालिश करने से तुरंत लाभ होता है, नींद भी अच्छी आती है। आशा करते हैं आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दे, तो हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल नोटिफिकेशन को ऑन करके आल पर सेट कर दे ताकि हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।